Welcome everyone, welcome to next lecture lecture of RCC. तो आज मैं थोड़ा सा अपना पढ़ाने का तरीका चेंज कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बोला था कि सर आप जब लिख लिख के पढ़ाते हैं तो काफ़ी समय लग जाता है उसमें आपको लिखने में, तो इसलिए मैं ट्राई कर रहा हूँ कि आज मैं थोड़ा सा अलग तरीके से आपको एक्सप्लेन करूँ जो लिखा हुआ है, क्योंकि लिखा हुआ तो आप पॉज करके लिख लोगे बट समझाना ज़रूरी है वहाँ पर, तो इसलिए मैं आज उस मेथड को यूज़ कर रहा हूँ। तो हम लोगों ने पिछले में, पिछले लेक्चर में Concrete मिक्स में नॉमिनल मिक्स पढ़ लिया था। तो नॉमिनल मिक्स में मैंने आपको बताया था कि ये बेस्ड ऑन एक्सपीरियंस होते हैं बेसिकली, और मिक्स में भी बाई वेट या बाई वॉल्यूम भी किया जा सकता है, but by weight is prefer. क्यों प्रेफर किया जाता है? आपने देखा भी होगा कि RCC की जो बोरियां होती है ना सीमेंट की, वो 50 केजी की आती है एक बोरी, ध्यान रखिएगा, बाय बाय में पूछा जा सकता है। तो 50 केजी की आती है, इसलिए बाई वेट प्रेफर करते हैं। तो वेट में क्या होता है, ज़्यादा समस्या नहीं होती है निकालने में कोई भी चीज़ें, है ना, आप वजन कीजिए और डाल दीजिए। Then quantity of water is not fixed, water की क्वांटिटी हम फिक्स नहीं रखते हैं, ये किस बात पर डिपेंड करता है, ये साइट रिक्वायरमेंट के हिसाब से कि कहाँ पर हम बना रहे हैं उसके हिसाब से। चौथा जो पॉइंट है, nominal mix is allowed for M five to M twenty. M five से एम ट्वेंटी का ग्रेड का अगर हमें Concrete बनाना है तो हम नॉमिनल मिक्स यूज करेंगे। और एम ट्वेंटी अगर हमने लिखा हुआ है तो इसमें जो एम वर्ड है इसका मतलब होता है मिक्स, और जो ट्वेंटी लिखा होता है वो होता है स्ट्रेंथ जो उस Concrete का आने वाला है, ठीक है। तो strength in newton per M M square में होता है। अगला जो मैंने आपको बताया था कि coarse aggregate, fine cement, fine aggregate और कोर्स एग्रीगेट का रेशियो, तो एम टेन का एक तीन छः होता है, मतलब सीमेंट एक, एक मतलब एक किलो हो सकता है, एक तगाड़ी हो सकता है, तीन तगाड़ी, छह तगाड़ी, तगाड़ी मतलब वो जो भर के नहीं डालते हैं तो वो होता है, तो वो बाई वॉल्यूम हो जाता है। बट बाई वेट अगर हमको करना है तो एक केजी अगर सीमेंट डालेंगे तो तीन केजी फाइन एग्रीगेट और कोर्स एग्रीगेट। फाइन एग्रीगेट में हम सैंड का यूज करते हैं, तो आपने सुना होगा cement sand aggregate, coarse aggregate मतलब गिट्टी, तो इनका ये रेशियो दिया हुआ है एक तीन छः, एक दो चार, एक डेढ़ तीन, एम ट्वेंटी तक का। बट डिजाइन मिक्स उससे थोड़ा ऊपर हो जाता है, तो based on the calculation as per I S one zero two six two, इसके बेस पर हम करते हैं। Proportionality must be by weight, इसमें ध्यान रखना, पहले वाले में हम बाई वेट या बाई वॉल्यूम दोनों से कर सकते थे, बट यहां पर बाई वेट ही होना चाहिए। तीसरा, quantity of water is also fix, वहां पर फिक्स नहीं था, यहां पर क्वांटिटी ऑफ वाटर फिक्स होता है। Then design mix is allowed for the M ten to M hundred, M ten से ऊपर जितना भी हम करते हैं वो एम डिजाइन मिक्स ही करते हैं, ठीक है, हम डिजाइन के हिसाब से अपना प्रेफर करते हैं। तो अगर फ्रेश Concrete की बात करें तो workability is the most important property of the fresh concrete. Workability का मतलब क्या होता है, नाम से जैसे आपको पता चल रहा है, वर्केबिलिटी, वर्केबल, काम करने योग्य। तो ease to work with, ease to work with मतलब काम करने योग्य, कि हम उससे आसानी से काम ले पा रहे हैं कि नहीं। तो वर्केबिलिटी के बारे में अगर आपको डिटेल में समझना है तो वर्केबिलिटी पर एक बाकायदे प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाकर वहाँ से समझ लीजिएगा। वैसे आप लोगों ने पढ़ रखा होगा वर्केबिलिटी Concrete में, Concrete टेक्नोलॉजी चैप्टर में, या फिर जो कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजी से आपका है थर्ड सेम में, उसमें जब आपने Concrete के बारे में पढ़ा होगा तो degree of workability, use, slump क्या होता है, कॉम्पैक्टिंग फैक्टर क्या होता है, वीवी टेस्ट क्या होता है, तो इन सब के बारे में आपने I think पढ़ रखा होगा। जिन्होंने नहीं पढ़ के रखा है वो अपना देख ले, वो वीडियो का, वो उस प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा, या फिर प्लेलिस्ट जाके ढूंढ लेना, वहाँ से जाकर सब देख लेना, बहुत अच्छे से मैंने समझा रखा है। तो वर्केबिलिटी की degree very low, very low मतलब डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी अगर कम हुई इस, तो उसका यूज हम कहाँ करेंगे, रोड कंस्ट्रक्शन और सैलो सेक्शन में हम करेंगे। स्लम्प की वैल्यू ऑब्वियसली अगर वेरी लो हुई वर्केबिलिटी तो स्लम्प की वैल्यू तो आएगी नहीं। कॉम्पैक्टिंग फैक्टर 0.75 से 0.8 होगा और वीवी जो टाइम होगा 10 सेकेंड से 20 सेकेंड्स के होगा। ये क्या है, ये जो नहीं आ रहा है, कॉम्पैक्शन फैक्टर क्या है, वीवी टाइमिंग क्या है, ये जब आपको टेस्ट अगर पता होगा तो आप समझ जाओगे। डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी अगर लो हो तो हम मास कॉन्क्रीटिंग करते हैं और लाइट रेनफोर्समेंट सेक्शन में, अ, यूज करते हैं, और स्लम्प की वैल्यू 25 से 27 हो, अ, 75 होनी चाहिए, कॉम्पैक्शन फैक्टर 0.8 से 0.85 और वीवी टाइमिंग 5 से 10 सेकंड होनी चाहिए। तो ये पूरा एक टेबल है और ये टेबल आप देख सकते हो कि मीडियम होता है तो highly reinforce concreting by concrete, uh, concrete pump, और हाई जब वर्केबिलिटी हो जाती है तो पाइलिंग, और बहुत हाई जो होती है टर्मी पाइप, पाइप कॉन्क्रीटिंग हम करते हैं, ठीक है। अ, तो ये जो चीज़ें हैं ये IS code में दी हुई हैं, ये IS code का मैंने स्क्रीनशॉट लगा रखा है, तो ये IS code में दी हुई हैं, ठीक है, कि कैसे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, डिग्री ऑफ वर्केबिलिटी और स्लम्प की वैल्यू ये दी हुई है, तो आप वहाँ पर भी इसको चेक कर सकते हो। तो जो आगे हमको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है वो है characteristic compressive strength of cube. किसी भी क्यूब की हम जब कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालते हैं तो वो कैसे निकालते हैं, तो बहुत ध्यान समझिएगा। This is the strength below which not more than 5% test result are expected to fall. ये वो स्ट्रेंथ है जिससे, जिसके नीचे 5% से ज्यादा टेस्ट रिजल्ट फेल ना हो। अब बहुत ध्यान सुनिएगा, कि मान के चलो आपको क्या करना है, जब आप कोई भी Concrete बनाओगे तो आपको क्या करना है, सौ क्यूब बनाने हैं, ठीक है, सौ क्यूब बनाने हैं और सौ क्यूब को टेस्ट करना है। अब मान के चलो आपने एम ट्वेंटी ग्रेड का Concrete बनाया है, ठीक है, बहुत ध्यान समझना, एम ट्वेंटी ग्रेड का Concrete बनाया है तो एम ट्वेंटी मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ आनी चाहिए वो ट्वेंटी आनी चाहिए। तो जब आप टेस्टिंग करोगे सौ क्यूब्स का तो हो सकता है किसी का इक्कीस आए, किसी का बाईस आए, किसी का बीस दशमलव पांच आए, किसी का उन्नीस आए, हो सकता है कुछ बीस से कम भी आएंगे, लेकिन वही मैंने कहा not more than five percent test result to expected to fall, पांच परसेंट से ज्यादा रिजल्ट बीस से नीचे नहीं आने चाहिए। मतलब उन्नीस, अठारह, उन्नीस दशमलव पांच, उन्नीस पॉइंट नौ नौ, ये जो अगर आपने सौ क्यूब बनाए हैं तो पांच से ज्यादा बीस से कम नहीं होने चाहिए। समझ में आया? मतलब कि अगर एम ट्वेंटी ग्रेड का Concrete है तो जो पंचानवे, सौ टेस्ट आप सौ क्यूब है तो सौ टेस्ट करोगे तो पंचानवे की वैल्यू कम से कम बीस या बीस से ज्यादा ही आनी चाहिए। और अगर यहां पर पांच की जगह छह हो गए या फिर पंचानवे की जगह चौरानवे हो गया तो ये फिर एम ट्वेंटी ग्रेड का Concrete नहीं होता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है हमको। तो ये है बेसिकली कि हम एक्सेप्ट क्या करेंगे। तो this is the strength below which not more than five percent test result are expected to fall, fail नहीं होना चाहिए। अब ये जो ग्राफ बना है इसका क्या मतलब है? इस ग्राफ का मतलब ये है कि मान के चलो कि आपने एम ट्वेंटी ग्रेड का Concrete लिया और उसकी वैल्यू जो एम ट्वेंटी ग्रेड की Concrete है उसकी वैल्यू बहुत पास पास आ रही, तो जो आपने टेस्ट किया बहुत पास पास आ रही, मतलब बीस के ही आसपास आ रही, बीस पॉइंट पांच, बीस पॉइंट छह, बीस पॉइंट आठ, बीस पॉइंट नौ, सौ की वैल्यू इसी के आसपास आ रही है, मतलब मीन स्ट्रेंथ के पास वैल्यू आ रही है। तो ये जो रेड कलर का है मतलब उसी के आसपास वैल्यू आ रही है, इसका मतलब वो Concrete बहुत अच्छा है, वेरी गुड क्वालिटी का Concrete है। बट अगर वो वैल्यू थोड़ा और डाइवर्ट कर रही है, जो ये ग्रीन कलर का है, थोड़ा देख रहे हो आप फैला फैला सा ग्राफ है, यहां से चल के ऐसे जा रहा है, थोड़ा फैल जा रहा है, तो अगर थोड़ा फैल जा रहा है मतलब बीस से वैल्यू काफी डाइवर्ट कर रही है, मीन मीन स्ट्रेंथ से वैल्यू काफी डाइवर्ट कर रही है, इसका मतलब वो गुड क्वालिटी का Concrete है। बट अगर वैल्यू जो ये येलो कलर का है देख रहे हो बहुत ज्यादा डाइवर्ट कर रही है, तो अगर बहुत ज्यादा फैल के वैल्यू आ रही है, कुछ यहां कुछ यहां कुछ यहां कुछ यहां, तो ये एक एवरेज क्वालिटी का Concrete है। तो इस तरीके से हम नंबर ऑफ क्यूब्स की टेस्टिंग करते हैं और स्ट्रेंथ के बीच में कर्व बनाते हैं। अगर वो कर्व काफी ऊंचा आ रहा है और मीन वैल्यू के पास आ रहा है तो इसका मतलब ये बहुत अच्छी क्वालिटी का Concrete है, और अगर ज्यादा फैल के आ रहा है, बहुत दूर दूर वैल्यूज आ रही हैं, तो ये एवरेज क्वालिटी का Concrete है बेसिकली, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। तो जो टारगेट मीन स्ट्रेंथ है, मान के चलो एफ टी है जो हमारा टारगेट मीन स्ट्रेंथ है, और एफ सी के, एफ सी के को हम दर्शाते हैं कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ से, ध्यान रखिएगा। तो टारगेट मीन स्ट्रेंथ तक पहुँचने के लिए एफ सी के से हमको के एस हमको करना पड़ता है। अब के और एस क्या है, तो टी एफ टी जो है वो टारगेट मीन स्ट्रेंथ है, एफ सी के क्या है, कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ है। कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ मतलब एम ट्वेंटी, एम थर्टी, ये जो बीस तीस आ रहे हैं इसी को हम बोलते हैं कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ, ठीक है, एफ सी के से दर्शाते हैं। S standard deviation that depends on the quality of concrete, ये अभी आपने जो ये देखा ना डेविएशन, ये एस है, मतलब standard deviation that depends on the quality of concrete. अगर क्वालिटी ऑफ Concrete बहुत अच्छी है तो एस की वैल्यू एस वही मीन के ही आसपास होगा, और अगर स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा है मतलब क्वालिटी ऑफ Concrete थोड़ी खराब है तो वो फैल के होगा। K is a constant that depends on the percentage of the sample below characteristic strength, मतलब वो जो पाँच परसेंट हमने बात की है ना, वो के उसी बात पर डिपेंड करेगा। तो एफ टी तक अगर आपको पहुँचना है तो एफ सी के में से के और एस को आपको जोड़ना होगा, तो आप यहाँ पर पहुँच जाओगे, ठीक है। तो बेसिकली ये कॉन्सेप्ट था। अब हमको आगे बढ़ना है। आगे में हमको ये है कि पैर, पैर, परसेंटेज बिलो कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ। अब ये आपके पास एक ग्राफ है, ठीक है। अब ये जो ए टू है, जो येलो कलर से दर्शाया गया है, ये है आपकी यहां पर ये जो मीन स्ट्रेंथ है ये है एफ टी और ये है के एस और ये है एफ सी के। एफ सी के ये वो वैल्यू है, ये जो पॉइंट यहां पर ये जो बना हुआ है ये है बीस वाली वैल्यू। अब बीस से ज्यादा तो वैल्यू हो सकती है, लेकिन बीस से कम, ये जो ग्राफ है ना, ये जो येलो कलर से ए टू हमने दिखाया है, ये वही पांच परसेंट है जो फेल हो सकता है, समझ गए, ये वही पांच परसेंट है जो फेल हो सकता है। तो हमने क्या करके रखा है, ये वही, तो क्या below, percentage below characteristic strength zero, तो के की वैल्यू क्या होगी, इनफाइनाइट हो जाएगी, ठीक है। के की वैल्यू इनफाइनाइट, के एक बार और, मतलब वो कांस्टेंट है जो फेल होने वाला है, तो के की वैल्यू, अ, इनफाइनाइट हो जाएगी। बट अगर बिलो विच फाइव परसेंट है, फाइव परसेंट जो हमारा रिकमेंडेड है, तो वो हो जाएगी वन पॉइंट सिक्स फाइव। तो आपको ये वैल्यू ध्यान रखनी है वन पॉइंट सिक्स फाइव, ठीक है। और फिफ्टी परसेंट अगर है तो जीरो, ठीक है, के की वैल्यू जीरो, मतलब वो उसी के। तो इसका फॉर्मूला होता है A two by A one. A two क्या है, ये जो पांच परसेंट जो फेल हुए हैं divide by A one ninety five percent, तो ए टू की वैल्यू ऑब्वियसली हमारी पांच होने वाली है और ए वन की वैल्यू होने वाली नाइन्टी फाइव, तभी तो सौ होगा, into hundred is not more than five percent. तो यही तो हुआ बेसिकली। तो कुल मिला के हमको ये याद रखना है कि पांच परसेंट से ज़्यादा कोई भी फेल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है। आगे अगर हम बढ़े तो ये इस तरीके से आपके उसमें दिया भी हुआ है, कोड में दिया भी हुआ है, good quality of concrete, moderate quality, poor quality concrete. अगर ये फैल जाता है, अगर ज़्यादा ऊंचा रहता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ मीन वैल्यू के पास, तो ये, और ये वो, वो जो अभी six five, one point six five की बात हुई, ये पाँच परसेंट का वो वाला एरिया है जो हम यूज़ करते हैं, और ये मीन स्ट्रेंथ है। तो आपको समझ में आ गया होगा काफ़ी क्लियरली यहाँ पर। आगे अगर हम बढ़े तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व क्या होता है, मीन स्ट्रेंथ ये है one point six four S, five percent ये जो फेल हुआ है ये इधर है और बाकी इधर है, ठीक है। तो ये एम थर्टी ग्रेड का Concrete है, ये तीस के आसपास है ना, तो इसलिए ये एम थर्टी ग्रेड का Concrete है। तो इसको हम ऐसे तरीके से समझ सकते हैं। आगे अगर हम बढ़ें तो मान लो एक न्यूमेरिकल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है, कि कैसे हम करते हैं। तो यहाँ पर देखा है यूनिएक्सियल कंप्रेशन टेस्ट रिजल्ट सौ क्यूब हमने टेस्ट किए, are listed below increasing order. बढ़ते हुए ऑर्डर में यहां पर सौ जो क्यूब हैं उनके टेस्ट को लिस्ट किया गया है। तो find the F C K, F C K मतलब characteristic compressive strength of concrete हमको निकालना है। तो छब्बीस, छब्बीस दशमलव पाँच, छब्बीस दशमलव पाँच, सत्ताईस, सत्ताईस दशमलव पाँच, अट्ठाईस, अट्ठाईस दशमलव पाँच, अट्ठाईस दशमलव पाँच, उनतीस, उनतीस, तीस एंड सो ऑन, ऐसे बढ़ते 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 42.5। अब बहुत ध्यान समझो क्या है ये, बढ़ते क्रम में है। हमने क्या पढ़ के रखा है, ये कितने क्यूब का है, सौ क्यूब का है। हमने क्या पढ़ के रखा है कि not more than five percent will fail. तो हमको जो कम पांच हैं उनको देख लेना है। तो एक, दो, तीन, चार, पांच। अब अट्ठाईस से ऊपर हैं बाकी सारी वैल्यूज, अट्ठाईस से ऊपर हैं सारी वैल्यूज। अब आपने कभी पढ़ा तो है नहीं कि भाई एम अट्ठाईस का भी कोई Concrete होता है, पांच पांच के डिफरेंस में होते हैं, M twenty, M twenty five, M thirty, M thirty five. तो एम थर्टी का तो होगा नहीं क्योंकि एम थर्टी यहाँ कहीं आ रहा है और उसके नीचे बहुत सारी वैल्यूज फेल हो जा रही हैं, तो एम थर्टी तो होगा नहीं। तो अट्ठाईस के नीचे हम कोई भी वैल्यू ले सकते हैं। तो क्या है, as per definition F C K should be twenty eight kilo newton per M M square. Since F C K is always designated as multiple of five, हम पांच पांच के उसमें लेते हैं, तो या तो हम एम ट्वेंटी फाइव ले लें या तो हम एम थर्टी ले लें। अब एम थर्टी जब हम लेंगे, अगर हम लेने जा रहे हैं तो हमारा वो पांच परसेंट वाला रूल गलत हो जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, एम ट्वेंटी फाइव को एफ सी के मान लेंगे। तो यहां पर जो आंसर है वो होगा एम ट्वेंटी फाइव या फिर एफ सी के की वैल्यू जो है वो पच्चीस kilo newton per M M square होगी। समझ में आया पांच परसेंट का मतलब क्या है? उससे कम फेल नहीं होना चाहिए। हो सकता है सारी वैल्यू उससे ज्यादा आ जाए तो चल जाएगा, लेकिन उससे कम फेल नहीं होना चाहिए, ठीक है। पांच परसेंट का मतलब समझ में आ गया, I think clear होगा, कोई ऐसा टफ था नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब हमको समझना है कि characteristic compressive strength of concrete होता क्या है। It is obtained by dividing characteristic compressive strength of cube by the factor 1.5 to account for variation in shape of concrete other than cube and the variation of loading condition other than uniaxial compression. अगर लोड, ठीक है, अगर लोड की वैल्यू, अगर कोई हम स्ट्रक्चर बना रहे हैं और वो क्या क्यूब नहीं है, अदर देन क्यूब, क्यूब नहीं है और लोडिंग कंडीशन यूनिएक्सियल नहीं है, तो हम क्या करेंगे, 1.5 जहां पर भी Concrete हम यूज करेंगे वहां पर 1.5 का मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, क्यों मल्टीप्लाई करेंगे, इसी को हम बोलते हैं factor 1.5 used here is not partial factor of safety. Partial factor of safety नहीं है, हम 1.5 को भी अकाउंट में लेंगे। ठीक है, for general consideration characteristic compressive strength of concrete represents value obtained from the for the compressive strength of cube. ठीक है, ठीक है, characteristic compressive strength of cube. तो इसको हम क्यों करेंगे, क्योंकि कैरेक्टरिस्टिक कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। तो 1.5 ये वैल्यू याद रखना आगे चल के अभी और अच्छे से। अब देखो ध्यान से, दो चीजें अभी हो सकता है, ये मैं इसलिए ये टॉपिक इसलिए आपको पढ़ा रहा हूं क्योंकि हो सकता है आगे चल के आपको ये पढ़ने को मिल जाए, ठीक है, कोड में चेंज आए, तो जो लोग बाद में वीडियो देख रहे हैं उनके लिए ये कठिन ना हो। तो देखो दो चीजें होती हैं टेस्ट करने के लिए। हमारे यहाँ इंडिया में टेस्ट होता है क्यूब, बट सिलेंडर भी कहीं कहीं पर देशों में यूज होता है। अब उसको हमको समझना है कि सिलेंडर, ये वाला, ये वाला जो फिगर है ये सिलेंडर का है, ये क्यूब का है। अब इसमें डिफरेंस क्या आता है, देखो ध्यान से। हमने, आपने सिलेंडर की बात करते हैं, अ, क्यूब की बात करते हैं, तो क्यूब 150 इंटू 150 एम एम का क्यूब होता है। हम क्यूब बनाए, अभी जो 5% फेल की बात हो रही थी, तो हमने क्यूब बनाया, हमने टेस्टिंग की। अब जब हमने क्यूब में फोर्स लगाया दोनों तरफ से, ठीक है, कंप्रेसिव फोर्स हमने दोनों तरफ से लगाया, ऊपर से भी और नीचे से भी हमने कंप्रेसिव फोर्स लगाया, तो जब इफेक्ट होगा तो वो इफेक्ट ऊपर से ऐसे आएगा, है ना, ऊपर से यहां से ऐसे आएगा और यहां से ऐसे आएगा और यहां से ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, फोर्स का इफेक्ट जो लगेगा। और देखो चूंकि ये 150 एम एम का है तो ये जो इफेक्ट हैं ये एक दूसरे को ओवरलैप कर देंगे, यहां पर इफेक्ट जो है यहां पर ओवरलैप हो जाएंगे। जब ये इफेक्ट ओवरलैप होंगे तो ये मिल के एक अलग स्ट्रेंथ दे देंगे, ज्यादा मजबूती दे देंगे। इसका मतलब ये होगा कि जब हम क्यूब की वैल्यू, क्यूब की वैल्यू जो हम निकालेंगे ना, वो जितना स्ट्रेंथ उस Concrete में आना चाहिए उससे ज्यादा आ जाएगा। क्यों? एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं कि मान के चलो तुम्हारे पास कोई, कोई भी चीज़ है, ठीक है, कोई भी चीज़ है, मान लो कोई भी ऐसा डिब्बा है या कोई भी ऐसा कुछ है, उसका जो बड़ा, बड़ी चीज होगी, बड़ी चीज होगी उसको तोड़ना ज्यादा आसान होगा, छोटी चीज को तोड़ना कठिन होता है। क्यों? क्योंकि एक तो वो कॉम्पैक्ट होती है, बहुत पतली छोटी होती है, और उसका एक रीजन यही होता है कि जब हम फोर्स लगाते हैं ना तो वो ओवरलैप कर जाता है। सिमिलरली अगर आप सिलेंडर की बात करें, सिलेंडर की लेंथ हमने कितनी रखी है 300 और चौड़ाई कितनी रखी है 150। तो जब हम ऊपर और नीचे से फोर्स लगाएँगे, ठीक है, तो ये जो फ्रिक्शन है ये यहाँ से यहाँ पर, यहाँ से यहाँ पर और इधर से यहाँ पर, इधर से यहाँ पर आगे खत्म हो गया। और ये जो बीच का एरिया है ये किसी भी तरीके के फ्रिक्शन से दूर है, मतलब इस पे इफेक्ट नहीं पड़ रहा है फ्रिक्शन का, जिसकी वजह से Concrete की असली स्ट्रेंथ निकल के आएगी, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि असली स्ट्रेंथ नहीं निकल पा रही है इधर क्यूब में हमारे पास Concrete की, समझ में आया? तो इसलिए मान लो आप जो क्यूब टेस्ट करते हो ना, 20 अगर आपकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ आ रही है तो ये Concrete की हो सकता है असली स्ट्रेंथ 20 ना आए, हो सकता है 18 ही आए, 19 ही हो, लेकिन 20 ना हो। बट इससे जो हम टेस्ट करेंगे वो वैल्यू एक्चुअल होती है। अब आप खुद ही सोच के देखो ना, आप कहीं पर भी जो Concrete के स्ट्रक्चर्स अपने आसपास देखे हो, कोई 150 एम एम का होता है, बीम तो बड़ी-बड़ी होती है ना भाई, तो हमको असली मेन स्ट्रेंथ, तो अगर आप सेम ग्रेड का मान लो एम ट्वेंटी ग्रेड या एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड के Concrete का एक क्यूब बनाओ और एक सिलेंडर बनाओ, ठीक है, एक क्यूब बनाओ और एक सिलेंडर बनाओ और दोनों को टेस्ट करो, ठीक है, दोनों को टेस्ट करो, तो जो वैल्यू आएगी, जो वैल्यू आएगी, ये चीज वही मैंने समझाया, जो वैल्यू आएगी ना वो हमेशा क्यूब की ज्यादा आएगी और सिलेंडर की कम आएगी। क्या समझे? क्यूब की ज्यादा आएगी और कितनी ज्यादा आएगी, 1.25 गुना ज्यादा आएगी, ठीक है, 1.25 गुना ज्यादा आएगी। तो वही यहाँ पर लिखा है कि uniaxial compressive strength of concrete can be determined by using different shape of specimen, बहुत अलग-अलग तरीके के, तो क्यूब भी, सिलेंडर भी, प्रिज्म भी। But cylinders gives more appropriate result for uniaxial compressive strength of concrete because effect of friction below machine plates and a specimen is almost nil. वहाँ तक जो लोड होता है वो बिल्कुल ही नील होता है, तो इसकी वजह से क्यूब में ज़्यादा लोड आ जाता है। तो अपने इंडिया में अब बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चन आएगा तो सर यूज क्यों नहीं कर लेते सिलेंडर, क्योंकि अभी तक सारी जो कैलकुलेशन और जितना भी कोड वोड है वो सब क्यूब पे बेस पर बना। हो सकता है आगे चल के आपको सिलेंडर भी देखने को मिल जाए। तो जो लोग आ, बाद में पढ़ रहे हैं उनको मे बी सिलेंडर पढ़ने को मिले, तो क्योंकि क्यूब की वैल्यू क्या होती है 1.25 इससे ज़्यादा होती है, समझ गए क्लियरली। तो ये होता है। अब क्यों होता है? क्योंकि cube of smaller size assuming 100 M M gives more strength than, तो आप क्यूब भी देखना, आप सेम एम ट्वेंटी ग्रेड के क्यूब को 100 एम एम का बनाओ, 150 एम एम के क्यूब बनाओ, 300 एम एम का क्यूब बनाओ, तो जो सबसे छोटा क्यूब होगा वो सबसे ज़्यादा मजबूत निकलेगा, उसके बड़े वाला उससे कम मजबूत, उससे बड़े वाला उससे कम मजबूत। जबकि दोनों सब क्यूब आपने बनाए हैं एम ट्वेंटी ग्रेड या एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड, जितने भी सेम ग्रेड का बनाओ अंतर आ जाएगा, वो इसी वजह से आता है, ठीक है। तो a smaller size cylinder also gives higher strength than a standard cylinder, provides ratio of height of the diameter remains constant. इसीलिए हम इनके जो सिलेंडर के साथ भी ये है कि जितना छोटा सिलेंडर बनाते जाओगे उतनी ज़्यादा वैल्यू देगा, लेकिन यहाँ पर हाइट और विड्थ, अ, का रेशियो हमने कांस्टेंट करके रखा है कि वन बाई टू का हमको रखना है। तो आपने देखा होगा कि यहाँ पर जो सिलेंडर मैंने आपको दिखाया है वो 150 इंटू थ्री हंड्रेड का है, ठीक है, मतलब डबल का रेशियो, यहाँ पर 150 इंटू वन फिफ्टी वहीं पर यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। टू डी, डी जितना भी डी रखोगे उससे डबल रखोगे तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी, समझ में आ गया। And these result are experimental, ये सारे रिजल्ट जो हैं एक्सपेरिमेंटल हैं। आगे बढ़ते हैं, अब स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम है जो आपको हमको आगे पढ़ना है, ठीक है। तो stress strain diagram is non linear. Initial pars, uh, portions of stress strain curve can be considered as linear. तो हम जो शुरू में स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम रखेंगे वो हमेशा स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम आपने देखा है वो हमेशा लीनियर रखना पड़ेगा। और maximum compressive stress in corresponding to approximate strength is 0.002. Ultimate strain lies between 0.004 to 0.006, ठीक है। और जो modular, modulus of elasticity increase with increase in grade of concrete, हम अगर ग्रेड ऑफ Concrete को बढ़ाते जाएँगे तो हमें तो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम, हम इसका जो, अ, हेडिंग है वो है stress strain diagram of concrete under कंप्रेशन। तो बहुत ध्यान समझो, अंडर कंप्रेशन में क्या हो रहा है कि जो वैल्यूज हैं, जो वैल्यूज हैं, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हम यहाँ पर ये जो वैल्यूज हैं इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, जो फिगर है ये वाले फिगर को आपको देखना है। कंट्रोल्ड कंडीशन में है जो, आ, इसमें फिगर नहीं है, मैं यहाँ पर बना के आपको दिखा दे रहा हूँ कि ये है क्या चीज़। थोड़ा ऊपर करके, है ना, यहाँ पर मैं बना देता हूँ। तो इधर स्ट्रेस है, इधर स्ट्रेन है, इधर स्ट्रेस है और इधर स्ट्रेन की वैल्यू है। तो देखो ध्यान से, यहाँ पर कहीं पर वैल्यू इज 0.002, इधर कहीं पर 0.004 और इधर लास्ट में कहीं आएगी 0.006। अब जो आपका कर्व जाएगा, अब ध्यान से देखना कर्व को, अलग-अलग कलर से मैं बना देता हूं। तो the first curve, the second curve and the third curve, ये स्मूथ कर्व रहेंगे, है ना। अब इसमें एक चीज आपको देखने को मिलेगी, ये जो कर्व है this is M twenty, this is M thirty five and this is M fifty, और ये वो, ये मैक्सिमम वैल्यू आएगी, ठीक है, 0.002 जो है ये मैक्सिमम। यहाँ पर देखने वाली बात ये है कि ये कर्व थोड़ा पहले खत्म हो रहा है, ये उसके पीछे खत्म हो रहा है, ये उससे और पीछे खत्म हो रहा है, ठीक है। तो यही हमने बोल के रखा है कि ये कर्व देख लिया, अब इसको समझो ध्यान से कि stress strain diagram is non linear. इसमें जो स्ट्रेस स्ट्रेन डायग्राम है ये नॉन लीनियर होगा। पहला, initial portion of stress strain curve can be considered as linear. ये जो इनिशियल पोर्शन है ना, यहां से यहां तक थोड़ा सा, इसको हम एक लीनियर भी मान सकते हैं। और तीसरा point, maximum compressive strength in corresponding to approximate stress in 0.002। आप देख रहे हो कि 0.002 पर जो वैल्यूज यहां पर है ना, यहां पर ये वैल्यूज यहां पर, ये मैक्सिमम वैल्यूज हैं इस कर्व की। यहां पर कम है, कम है, यहां पर मैक्सिमम फिर कम हो गया, यहां से फिर आया, यहां पर मैक्सिमम फिर कम हो गया, यहां पर मैक्सिमम। तो 0.002 वाला जो पॉइंट है ये हमेशा मैक्सिमम होगा।
Then ultimate strain lies between 0.004 to 0.006। देख रहे हो 0.004 से 0.006 के बीच में ही अल्टीमेट लाई कर रहा है, मतलब यहीं पर ये खत्म हो जा रहा है। और modulus of elasticity increase with increase in grade of concrete. Modulus of elasticity इनकी बढ़ती जा रही है ग्रेड ऑफ Concrete बढ़ने पर। पहले ये यहां खत्म हो रहा था, आपको दिख रहा है इधर, फिर दूसरा थोड़ा और ऊपर, तीसरा थोड़ा और ऊपर, मतलब स्ट्रेस की वैल्यू बढ़ती जा रही है। स्ट्रेस पहले यहां था कहीं, फिर अब यहां हुआ, चौथा यहां हुआ, तीसरा, ठीक है। And brittleness increase with increase in grade of concrete. Brittleness भी बढ़ती जा रही है। ब्रिटलनेस मतलब देख रहे हो, पहले ये यहां खत्म हो रहा था, अब ये यहां खत्म हो रहा है, नेक्स्ट यहां खत्म हो रहा है, तो ब्रिटलनेस भी इसकी बढ़ती जा रही है। समझ गए, क्लियर हुआ ये वाला। Next point, next point, falling portion of stress strain curve is obtained by the control strain machine. जो लास्ट वाला पोर्शन है, जो फॉलिंग पोर्शन है, उसको हम कंट्रोल्ड स्ट्रेन स्ट्रेन मशीन से ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिए, ये कंट्रोल स्ट्रेस है, ये जो फिगर बना हुआ है, तो हमने 5, 10, 15, 20 स्ट्रेस कर दिया, ठीक है, स्ट्रेन की वैल्यू। अब आप बढ़ाते जा रहे हैं तो यहाँ से लीनियर, फिर यहाँ से थोड़ा सा ऐसे करके चला गया, ठीक है, और ये फिर यहाँ से ऐसे नीचे गिर गया, ठीक है, यहाँ पर ख़त्म। तो यहाँ से मतलब वो लास्ट वैल्यू जो, अ, फॉलिंग पोर्शन है उसको हमने यहाँ पर मान लिया। अब ये यहाँ से बिल्कुल नीचे आ गया, तो ये कंट्रोल्ड कंडीशन है, कंट्रोल्ड कंडीशन। अब कंट्रोल ये स्ट्रेस की बात हो रही थी, कंट्रोल स्ट्रेस की। अब कंट्रोल स्ट्रेन की अगर मैं बात करूं जो अभी तक हो रहा था, तो हमने हर एक पॉइंट की बात कर ली। तो यहां पर हमने स्ट्रेस वाली वैल्यूज रखी है 5, 10, 15, 20, बट यहां पर हम स्ट्रेन की वैल्यू रखेंगे तो 0.005, 0.001, 0.015, 2, 25, 3, 3, 5। तो हमको एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाएगी कि कहां पर ये खत्म हो रहा। तो कहां पर खत्म हो रहा, 0.0035 पर ये खत्म हो रहा। और अभी तक हमने अप्रोक्सीमेट क्या बोला था कि 0.004 से 0.006 के बीच में कहीं खत्म हो रहा, बट यहां पर हमको एग्जैक्ट वैल्यू मिल गई 0.0035। ये ध्यान रखिएगा वैल्यू, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ग्रेड ऑफ Concrete. तो ग्रेड ऑफ Concrete कैसे हम दिखाते हैं, एम ट्वेंटी, मतलब M for mix, twenty for characteristic strength of concrete. तो एम फाइव से एम ट्वेंटी के बीच में हम नॉमिनल मिक्स करते हैं और एम टेन से एम हंड्रेड के बीच में हम मिक्स डिजाइन करते हैं एज पर रिकमेंड, रिकमेंडेशन, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Tensile strength of concrete, tensile strength of concrete की अगर मैं बात करूँ तो आपने देखा होगा Concrete में हम टेंसाइल स्ट्रेंथ नहीं मानते हैं। जब भी हम बात करेंगे Concrete की तो हम ये मान के चलेंगे कि हमारा Concrete टेंसाइल स्ट्रेंथ नहीं ले पाता है, बट फिर भी Concrete लेता तो है। मतलब कुल मिला के ये है कि Concrete को दबाओगे तो बहुत बढ़िया दबेगा, लेकिन खींचोगे तो टूट जाएगा जल्दी। तो बहुत कम वैल्यू होती है, इसलिए हम उसको जीरो ही मान के चलते हैं। जीरो मान के चलने में हमारा ये फायदा है कि भाई जहां पर जीरो मान के चल रहे हो, अगर वहां पर थोड़ी भी वैल्यू मिल गई तो मजा ही आ जाएगा, ठीक है, मतलब अच्छी वैल्यू मिल जाएगी। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ के लिए हम क्या करते हैं, it is approximately ten percent, seven to fifteen percent of compressive strength. मतलब अगर Concrete की वैल्यू सौ है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की वैल्यू सौ है, तो जो टेंसाइल स्ट्रेंथ आएगा वो दस आएगा, तो बहुत कम होता है, मतलब दस परसेंट अप्रोक्सीमेटली सात से पंद्रह परसेंट के बीच में होता है, तो हम दस परसेंट मान के चलते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि चलो छोड़ो दस परसेंट भी रहने दो तुम, लेकिन फिर भी रहता तो है। Stress strain diagram is almost linear, बिल्कुल सीधा ही होता है, और ratio of compressive strength to tensile strength increase with increase of grade of concrete. इनका रेशियो जो होता है ये Concrete के ग्रेड के बढ़ने के साथ साथ बढ़ता जाता है। Since tensile strength of concrete is ignored in RCC structure, RCC structure में हम टेंसाइल स्ट्रेंथ को इग्नोर करते हैं, so it has very less importance. ये बहुत कम पूछा भी जाता है और होता भी, कोई पूछता भी नहीं। However it is a calculated to determine the cracking moment. Cracking moment जब हम निकालते हैं तब हम डिटरमाइन करते हैं, क्योंकि जितने भी क्रैक होते हैं ना वो टेंशन साइड से ही हो जाते हैं। आप देखोगे जब बीम ऐसे, एक एग्जांपल मैं देता हूं कि जब ये बीम जो होती है अपने घरों में जो होती है वो बीम ऐसे होती है, ठीक है, ऐसे होती है। अब ये झुक जाती है ऐसे करके, ऐसे करके झुक जाती है। तो जब ये झुकती है तो ऊपर वाले पोर्शन में कंप्रेशन लगता है और नीचे वाले पोर्शन में टेंशन लगता है, इसीलिए बीम नीचे से ऐसे ऐसे क्रैक हो जाती है। समझ में आया कंप्रेशन का कितना, टेंशन का कितना महत्व है। बीम जो चटकती है ना वो नीचे ही साइड से चटकती है, इसीलिए। तो अगर हम श्रिंकेज की बात करें, अब कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में बात कर लेते हैं। श्रिंकेज ऑफ Concrete, श्रिंकेज का मतलब ये होता है कि श्रिंकेज मतलब सिकुड़ना, Concrete का सिकुड़ना। जब आप Concrete को डाल देते हो तो सिकुड़ता है। तो concrete has shrinkage property due to presence of cement, cement उसमें होता है। तो I S four five six जो हमारा कोड है provides a standard value of shrinkage strain of concrete for the design of RCC structure. जो आर, जो I S code है उसने एक वैल्यू देकर रखी है श्रिंकेज के लिए।
क्या होती है value, that is 0.0003 या फिर 0.03% या फिर 3 into ten to the power four. ये वैल्यू IS कोड ने रिकमेंड की है श्रिंकेज की। श्रिंकेज क्या होता है, अगर आप देखोगे जैसे, अ, रोड में जाते हो ना, रोड पे, हाईवे पे, तो वहाँ पर जो आपने देखे होंगे कि वो Concrete वाले रोड होते हैं, जो जिनको रिजिड पेवमेंट बोलते हैं, या Concrete वाले जो रोड होते हैं वो चटक जाते हैं, क्रैक हो जाता है उनमें, वो श्रिंकेज की वजह से होते हैं। मतलब वो एक कारण उसका श्रिंकेज भी होता है, और भी बहुत कारण होते हैं, बट श्रिंकेज भी, क्योंकि क्या होता है, सिकुड़ता है Concrete, तो सिकुड़ता है, इसीलिए हम steel का यूज करते हैं, क्योंकि श्रिंकेज इतनी, वो क्रैक्स आ जाते हैं, बाकायदे चटक जाती है पूरी दीवार, तो वो होता है। तो <clears throat> श्रिंकेज जो होता है ये इस टाइप में होता है कि टाइम के साथ साथ हम अगर, इसीलिए क्या होता है after 7 day moist curing, curing करनी पड़ती है, ठीक है। तो क्या होता है देखो, ये वैल्यू पहले ऐसे बढ़ती हुई जाती है बहुत तेजी से, और ऊपर से फिर ये स्टेबल हो जाती है, एक समय के बाद वो स्टेबल हो जाती है। तो इसलिए हम कहते हैं कि शुरू में क्यूरिंग करते रहो, थोड़ा स्ट्रक्चर को शुरू में थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। तो श्रिंकेज ऐसे फ्लैट हो जाता है लास्ट में लगभग। तो shrinkage strain versus time curve है। फिर ड्यूरेबिलिटी, ये जो ग्राफ है ना, इसको बहुत ध्यान समझिएगा। ये जो सॉरी ये जो टेबल है, ये टेबल काफ़ी यूज होगी आगे तक, बहुत आगे तक यूज होगी, पांचवें छठे चैप्टर में मैं पूछूँगा भी आपसे। अब यहाँ पर एक्सपोजर कंडीशन है, ड्यूरेबिलिटी की बात हो रही है। ड्यूरेबिलिटी मतलब Concrete कितना चलेगा। तो ड्यूरेबिलिटी में जो एक्सपोजर कंडीशन है और डिस्क्रिप्शन है, उस एक्सपोजर कंडीशन को थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है। दूसरा, मिनिमम ग्रेड ऑफ Concrete, अगर ऐसी कंडीशन आती है जो अभी मैं बताऊँगा, उसमें कम से कम कितने ग्रेड का Concrete आपको लगाना है, और नॉमिनल, मिनिमम नॉमिनल कवर कितना लगाना है। नॉमिनल कवर भी समझा देता हूं। तो देखो, अगर आपके पास ये एक आपके पास बीम है, ठीक है, यहां पर आपने छड़ लगा के रखी है और छड़ के ऊपर से ऐसे करके आपके स्टीरप्स लगे हुए हैं, ऐसे ही होता है। तो इसके मिड पॉइंट से ऊपर तक की वैल्यू को डी बोलते हैं, और यहाँ से ये जो Concrete है, यहाँ से यहाँ की बीच की दूरी को बोलते हैं nominal cover. Nominal cover, nominal cover मतलब यहाँ से यहाँ की बीच की दूरी। तो वो जो बाहर साइड लकड़ी के नहीं लगाते हैं बीम बनाने से पहले, उनको बोलते हैं कवर, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि नॉमिनल कवर होता क्या है बेसिकली।
समझ गए? तो अब देखिए बहुत ध्यान से इसको समझिएगा, है ना। पहला होता है एक्सपोजर कंडीशन माइल्ड। माइल्ड मतलब प्रोटेक्टेड फ्रॉम रेनफॉल, जहां पर पानी कम बरसता है। प्रोटेक्टेड फ्रॉम रेनफॉल मतलब घर के अंदर, घर के अंदर जो दीवारें बनती हैं वो रेनफॉल से तो प्रोटेक्टेड रहती हैं ना, उनमें थोड़ा ना पानी पड़ता है। तो वहां पर आप minimum grade of concrete M twenty use कर सकते हो, नॉमिनल कवर ट्वेंटी एम एम का यूज कर सकते हो, और मिनिमम सीमेंट कंटेंट 300 के जी पर एम एम पर मीटर क्यूब, और मैक्सिमम वाटर सीमेंट रेशियो, मैंने क्या बोला था, वाटर और सीमेंट भी फिक्स होता है डिजाइन मिक्स के लिए, तो 0.55 आप रख सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है माइल्ड ग्रेड का, इसको याद रखिएगा, ठीक है। स्टार लगा हुआ है यहाँ पर। अब आए हम मॉडरेट कंडीशन में। मॉडरेट कंडीशन कौन सा होता है? Subjected to normal reinforcement, permanent submerge in normal water, foundation in non aggressive soil, ठीक है। या तो क्या हो, मॉडरेट ग्रेड किसको बोलते हैं? सब्जेक्टेड टू नॉर्मल रेनफोर्समेंट, जहां पर नॉर्मल रेनफोर्समेंट जो बाहर बनती है, बाहर जो हमारे पास वो बनता है नॉर्मल रेनफोर्समेंट, मतलब कुल मिला के जो छड़े उड़े बाहर लगती है ना, बाहर साइड उनमें। या फिर दूसरा कंडीशन हो permanently submerge in normal water, सामान्य पानी में जो हमेशा डूबा रहे, ठीक है, जैसे टंकी के आसपास जो बनाना है हमको। Then foundation in non aggressive soil, foundation अगर हमको बनाना है तो वहां की बात हो रही है, तो वहां पर हम मिनिमम ग्रेड ऑफ Concrete क्या यूज करेंगे, M twenty grade, nominal cover तीस, मिनिमम सीमेंट कंटेंट 300 और मैक्सिमम वाटर सीमेंट रेशियो पचास, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, ये होगा। आगे बढ़ो, आगे सीवियर कंडीशन, बहुत ध्यान समझना। सीवियर कंडीशन कौन से होता है? कॉस्ट, कोस्टल रीजन, कोस्टल मतलब समुद्र के किनारे के रीजन, जहां पर हैवी रेनफोर्समेंट यूज हो रहा हो, या फिर अल्टरनेट ड्राइंग एंड वेटिंग, कोई ऐसी जगह हो जहां पर अल्टरनेट कभी गीला हो रहा है चीज और फिर वहीं सूख भी रहा है, फिर गीला हो रहा है फिर सूख रहा है, तो अल्टरनेट ड्राइंग एंड वेटिंग हो रहा हो, या फिर permanent submerge in sea water, permanent submerge in sea water, समुद्र के पानी में डूबा हुआ हो, या फिर ऑक्सीजनेशन फ्रीजिंग जोन, या फिर ऐसी जगह जहां पर बर्फ हमेशा जमी रहती हो, तो वहां पर मिनिमम ग्रेड ऑफ Concrete हम एम थर्टी यूज करेंगे, नॉमिनल कवर 45 एम एम का यूज करेंगे, 320 होगा सीमेंट के लिए और वाटर सीमेंट रेशियो होगा 0.45। तो ये होगा हमारे पास पूरा जो मैंने आपको ये सारे एक्सपोजर कंडीशन माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर के लिए आपको पढ़ा दिया। फिर very severe subjected to sea spray, बिल्कुल सी समुद्र के किनारे हो, alternate drying and wetting in sea water. अब ड्राइंग एंड वेटिंग तो हो रहा हो लेकिन सी वाटर की वजह से होता हो और परमानेंट फ्रीजिंग हो, तो वहाँ पर हम एम थर्टी फाइव ग्रेड का Concrete यूज करेंगे, पचास एम एम नॉमिनल कवर, तीन सौ चालीस होगा आपका वाटर मिनिमम सीमेंट कंटेंट और zero point four five होगा water cement ratio. Extreme condition tidal zone, जहाँ पर समुद्र की लहरें आकर टकरा रही हों, सब्जेक्टेड टू एग्रेसिव केमिकल्स, कहीं केमिकल फैक्ट्री हो वहाँ पर अगर एग्रेसिव केमिकल्स के बीच में हमको बनाना है तो मिनिमम ग्रेड ऑफ Concrete हम एम चालीस रखेंगे, मिनिमम की बात हो रही है, सेवेंटी फाइव एम एम का कवर रखेंगे। कवर बढ़ाने से क्या होता है कि सीमेंट और आ, सीमेंट कवर बढ़ेगा, मतलब सीमेंट वहाँ पर ज़्यादा होगा, इसका मतलब जो बाहर की एक्सपोजर कंडीशन है ना वो steel तक नहीं पहुँच पाएगी, तो इसलिए हम कवर बढ़ाते हैं। 360 होगा आपका मिनिमम सीमेंट कंटेंट और 0.45 होगा आपका वाटर सीमेंट रेशियो। क्लियर है? तो this can be reduce to 15 M M for, ठीक है, बार डाया टू 12 एम एम। हम क्या करेंगे, जो नोट एक चीज समझिएगा, जो हमने स्टार बनाया है, कौन सा स्टार बनाया है देखो, पहले पहले हमने यहाँ पर एक सिंगल स्टार बनाया है, क्या है, नॉमिनल कवर माइल्ड के लिए 20 एम एम है, तो उसके लिए हमने क्या लिखा, वो नोट है, this can be reduce to 15 M M. ये जो 20 एम एम है इसको हम 15 एम एम भी कर सकते हैं फॉर बार डाया 12 एम एम और less and mild exposure condition. अगर माइल्ड एक्सपोजर कंडीशन होती है तो ये जो 20 है इसको हम 15 भी कर सकते हैं फॉर बार 12 एम एम या फिर उससे कम एम एम की डाया के लिए। दूसरा डबल स्टार कहाँ लगा है, इधर आओ, ये लगा है, कौन सा, सीवियर कंडीशन के लिए 45 एम एम नॉमिनल कवर के लिए। तो इसके लिए क्या लिखा है, this can be reduce to 40 M M, इसको हम 40 एम एम भी कर सकते हैं for grade of concrete M thirty five और हायर, या फिर एम थर्टी फाइव या उससे ज़्यादा का अगर हम यूज़ करें, एम थर्टी नहीं एम थर्टी फाइव का यूज़ अगर हम या फिर उससे ज़्यादा का करें तो हम इस 45 को 40 भी कर सकते हैं। कुछ नोट है जो आपको समझना है कि M twenty is the minimum grade of for any RCC work. किसी भी RcC वर्क करने के लिए हम minimum grade of concrete M twenty he use करेंगे। वाइबा में बहुत बार पूछा गया है और पूछा जा सकता है, ठीक है, पहली चीज।
Next point, M twenty and M thirty are the minimum grade of PCC and RCC respectively in the coastal area. अगर कोस्टल एरिया की बात हो रही है तो पीसीसी मतलब प्री प्लेन सीमेंट Concrete, तो प्लेन सीमेंट Concrete और RCC दोनों के लिए M ट्वेंटी और M thirty, PCC M twenty की डाली जाएगी और RCC एम थर्टी की डाली जाएगी। कहाँ के लिए? कोस्टल एरिया। कोस्टल एरिया में हम बढ़ा देते हैं, एम ट्वेंटी से एम थर्टी कर देते हैं। और maximum water cement ratio is permitted for PCC is zero point six, zero point six से ज़्यादा हम नहीं करेंगे, ठीक है। और अपने में RCC में कितना है मैक्सिमम माइल्ड के लिए 0.55 है, ठीक है। तो ये हमारा, तो ये पूरा जो चार्ट है ना ये भी दिया हुआ है, ये पूरा जो मैंने अभी बताया एक स्टार दो स्टार ये जो लगा के आपको बताया पूरा, ये आपके कोड में भी दिया हुआ है और बुक्स में भी आपको ऐसे मिल जाएगा। तो ये आप चाहो तो इसको देखकर बना लेना। तो क्रीप ऑफ Concrete ये हम अगले लेक्चर में यहाँ से आगे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। क्रीप के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो I think आपको ठीक लगा होगा वीडियो। अगर कोई सजेशन हो और तो आप मुझे बताइएगा कमेंट में। So good bye, take care.